जय हिंद एवरीवन। कल जैसे ही एक इसरो की फेलिसिटेशन सेरेमनी में इंडिया के चार Astronauts को एस्ट्रोनॉट विंग्स दिए गए, वो शायद पूरे देश के लिए एक बहुत बड़ा गर्व का मौका था। अगर ये कहा जाए कि gaganyaan पहली बार है जहां पर भारतीय जा रहे हैं भारत के बनाए हुए प्लेटफॉर्म पर, ये तो एक गर्व की बात थी ही, पर हमेशा से लोग ये भी जानना चाह रहे थे कि आखिर कौन है वो लोग जो gaganyaan में जाने वाले हैं। और मुझे तो ऐसा लगता है कि पिछले तीन से चार साल में अगर कोई बेस्ट केप्ट सीक्रेट था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, तो वो यही बेस्ट केप्ट सीक्रेट था जो कल गवर्नमेंट के द्वारा अनवेल कर दिया गया। यहां पे senior most officer in this crew is Group Captain uh, Prashant Balakrishna Nair, followed by Group Captain Ajit Krishnan, followed by Group Captain Angad Pratap and Wing Commander Shubhanshu Shukla. अब यहां पर आप ये देख सकते हैं कि ये चारों लोग जो हैं वो रेडी हैं to finally board the Gaganyaan. अब ऐसा भी हो सकता है कि लास्ट जो सरकार की रिक्वायरमेंट्स रही हो उनके हिसाब से शायद चार ना जाएं या दो तीन, जो भी लास्ट नंबर हो, but all four of them they are ready to board. Okay, last minute कोई भी इमरजेंसी से डील करने के लिए यहां पर बेंच स्ट्रेंथ भी बहुत स्ट्रांग है। Okay, so these are the four best in class individuals who are the chosen, who are the chosen ones to go uh, into the space through the Gaganyaan. तो आप देख सकते हैं कि ये पूरे देश के लिए गर्व का मौका है, पर सभी लोग ये जानना चाहते हैं कि इनका बैकग्राउंड क्या है, ठीक, ऐसी कौन सी ब्रांच है, क्योंकि कल एक कल से ही कुछ स्टूडेंट्स के मेरे पास मैसेजेस आए और उन्होंने बताया कि सर कौन से एयरफोर्स पायलट्स हैं जिन्हें एस्ट्रोनॉट बनाया जाता है। सभी लोग जानते थे कि स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा जो हैं वो भी इंडियन एयरफोर्स के फाइटर पायलट ही थे, और कम लोगों को उन्हें पूरा नेम रैंक उनकी पता थी। कब सभी लोगों को यह पता था कि पहले भारतीय जो स्पेस में गए वो राकेश शर्मा थे, पर उसके बाद जब उनके बारे में जानकारी हासिल करते हैं तो पता चलता है कि वो भी एक फाइटर पायलट ही थे। अब यहां पर इन सभी चारों एएस फाइटर पायलट्स के बारे में हम लोग अब जानकारी लेते हैं। सबसे पहले यहां पर आते हैं ग्रुप कैप्टन प्रशांत बालकृष्ण नायर। तो इनका जन्म केरला में हुआ था 26 अगस्त 1968 को, और ग्रुप कैप्टन नायर जो है he is a category A flying instructor and also a test pilot. तो टेस्ट पायलट के बारे में अगर मैं आपको टर्मिनोलॉजी के बारे में बताऊं तो टेस्ट पायलट जो है they are the best in class fighter pilots और ये वो फाइटर पायलट्स हैं जो मशीन को, जो एक एयरक्राफ्ट को उसके थ्रेशोल्ड और कई बार थ्रेशोल्ड से भी ऊपर ले जाकर टेस्ट करते हैं। ठीक है, तो एडवर्स कंडीशंस में उनके मशीन का क्या बिहेवियर होने वाला है, ये एक बहुत मैंने आम भाषा में, आसान भाषा में आपको टेस्ट पायलट का काम बताया, और उनका काम इससे भी कुछ कठिन है और उनके ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं वो भी काफी कठिन है। इन्हीं के साथ साथ ग्रुप कैप्टन प्रशांत बालकृष्ण नायर जो है, he was commissioned on December 19, 1998 into the fighter stream of Air Force and he has 3000 hours of flying experience. यहां पर अगर इनके टोटल एक्सपीरियंस की बात करी जाए तो 3000 से भी ज्यादा घंटे तक उन्होंने फाइटर एयरक्राफ्ट में उड़ान भरी है। और किस एयरक्राफ्ट पर आप देख सकते हैं कि फाइटर और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट दोनों तरह पर उन्होंने उड़ानें भरी हैं। फाइटर एयरक्राफ्ट जो उनके द्वारा उड़ाए गए हैं वो Su thirty M K I, MiG twenty one, MiG twenty nine, Hawk aircraft. इनके साथ साथ अगर हम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि Dornier A N thirty two aircraft भी उनके द्वारा उड़ाए गए हैं। Okay, so he is the one who is the senior most amongst all the four crew members. इनके बाद नेक्स्ट आते हैं group captain Ajit Krishnan. Group captain Ajit Krishnan was born in Chennai on April 19, 1982. उन्हें एयरफोर्स एकेडमी में ही प्रेसिडेंट्स गोल्ड मेडल और स्वॉर्ड ऑफ ऑनर मिला था, मतलब बेस्ट कैडेट। तो ये तो आप ये देख सकते हैं कि he was decorated much early in his career. उसके बाद ये कमीशन हुए जून 21, 2003 को in the fighter stream. He is an alumnus of National Defence Academy, so ये एनडीए के एल्यूमिनस हैं, and he is the second most experienced after group captain Nair. He has done close to 2900 hours of flying और uh, इनके साथ साथ ये भी फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर और टेस्ट पायलट रहे हैं। तो सभी यहाँ पर जो क्रू मेंबर्स हैं, they are all category A flying instructors and test pilots. He has also flown a variety of aircrafts including the Su-30, MiG-21, uh, MiG-21 Bison, MiG-29, Jaguar, Dornier and AN-32. तो ट्रांसपोर्ट और uh, जो फाइटर एयरक्राफ्ट है दोनों का एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है उन्हें। Group Captain Angad Pratap, who was born in Prayagraj, Uttar Pradesh on July 17, 1982. He was commissioned on December 18, 2004 in the fighter stream. Okay, और वो भी ex-NDA हैं। Flying instructor, test pilot हैं ये भी। Around 2000 hours of flying experience, and he has also flown transporter as well as fighter aircraft. Su-30, MiG-21, MiG-29, Jaguar, Hawk, Dornier, AN-32 uh, जैसे एयरक्राफ्ट्स भी उनके द्वारा उड़ाए गए हैं। नेक्स्ट और लास्ट यहां पर आते हैं Wing Commander Shubhanshu Shukla, who was born in Lucknow on October 10, 1985. He has also uh, been an ex-NDA and he got commissioned on June 17, 2006. He is a fighter uh, combat pilot and a test pilot with approximately 2000 hours of flying. He had he has flown Su-30, MiG-21, MiG-29, Jaguars, Hawk, Dornier, AN-32 aircrafts. तो आप देख सकते हैं कि ये सभी जो best in class fighter pilots हैं, उन्हें कल प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा अंतरिक्ष यात्री पंख यानी कि जो एस्ट्रोनॉट्स विंग्स हैं वो उन्हें प्रदान कर दिए गए। तो आप देख सकते हैं कि इनकी जो यूनिफॉर्म थी उस यूनिफॉर्म में अब एक तरफ जहां पर वो अपने फ्लाइंग के विंग्स लगाते हैं, दूसरी तरफ वो एस्ट्रोनॉट विंग्स जो हैं उन्हें पहनकर उनकी जो यूनिफॉर्म है उसकी शोभा बढ़ाएंगे। सो, आप देख सकते हैं कि these are the best in class. Okay, ये चार लोग हैं जिन्हें चूज किया गया। Over a period of last three years उनकी कंसिडरेबल ट्रेनिंग कराई गई है और वेदर इट इज रशिया और India, okay, good amount of training has been given to all of them. Okay, ऐसी ही और जानकारी पाते रहने के लिए आप सभी लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और सारी अपडेट्स टाइमली लेते रहें। इसके साथ साथ अगर आप CDS, NDA, CAPF exam, SSB interview और AFCAT जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, so please feel free to connect with us. YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें and you are free to post us any of your queries. अपने आपके कोई भी डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, प्रिपरेशन के अराउंड आपकी कोई भी दिक्कत परेशानी है, हमसे जरूर पूछें and will be more than happy to help you out. Okay, so I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। सो, ऐसी ही और वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहूंगा। I will see you all in the next session. जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.